नमस्कार, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं chemical Kinetics के टॉपिक पर। यह यूनिट एनसीईआरटी का फोर्थ यूनिट है, जिसके बारे में हमें किसी रिएक्शन के होने वाले रेट के बारे में डिस्कस करना है। अगर हम इस यूनिट को देखते हैं तो एनसीईआरटी में जिस तरीके से लिखा गया है वो काफी ट्रेडिशनल वे में आपके सामने समझाने की कोशिश किया गया है। मैं इससे उलट किस तरीके से आप याद कर सकेंगे, कैसे इस पर कमांड कर सकेंगे, उस पर फोकस करते हुए यहां पर टॉपिक को अपने तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा। यहां पर मैं अपनी नजरों से आपको कोशिश करूंगा कि आप अपनी मन की आंखों से उन मॉलिक्यूल्स को फील कर सकें जिनके rate of reaction के बारे में यहां पर बात करनी है। यहां की दुनिया हम वैसे ही देख पाएंगे जैसे हमारी सोसाइटी में लोगों के बीच में होने वाले रिएक्शंस होते हैं। रिएक्शंस लोगों के बीच में, बिल्कुल जैसे हम देखते हैं हमारी सोसाइटी में शादियां होती हैं, उसमें फैमिली के लोग इन्वॉल्व होते हैं। हम देखते हैं जिन लोगों के बीच में शादियां होती हैं वो लोग आपस में बात करते हैं। शुरुआती दौर में अरेंज मैरिज हो तो भी उसमें एक फैमिली इन्वॉल्व होती है, दो लोगों के बीच में बातचीत होती है। कई बार ऐसा होता है कि उनके बीच में इंटरेक्शन खराब होने के चांसेस होते हैं, तो शादियां कई बार कट जाती हैं। वही सारी चीजें हम यहाँ पर एटम्स के बीच में होने वाली एक शादी की बात करेंगे। यहाँ पर यह समझने की कोशिश करेंगे एटम्स जब मिल करके आपस में एक दूसरे के पास आते हैं किस तरीके से वो रिएक्ट करते हैं, कैसे उनके बीच में शादी होती है। शादी का मतलब बॉन्ड्स का फॉर्मेशन। जैसे हमारे सोसाइटी में होता है, शादियां होती हैं, दो लोगों के बीच में बॉन्ड्स बनते हैं। लेकिन आप जानते हैं ना, जब बॉन्ड्स बनता है दो लोगों के बीच में तो उस समय दोनों लोगों का नेचर अगर एक जैसा है, प्रॉपर ओरिएंटेशन एक जैसा है, तो ही दो लोगों के बीच में शादी सक्सेसफुल हो पाती है। सेम यही चीज यहां पर देखने को मिलेगा। किस तरीके से कोई रिएक्शन आगे बढ़ेगा, उसमें बॉन्ड्स का फॉर्मेशन होगा, ये प्रॉपर ओरिएंटेशन पर डिपेंड करेगा। और उस मामलों को कंट्रोल करने के लिए कई बार फैमिली मेंबर्स यानी फिजिकल कंडीशंस जिसे हम कहते हैं उसको हम कंट्रोल करके रिएक्शंस को यानी शादी के इवेंट को या बॉन्ड के फॉर्मेशन को हम अपने तरीके से बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। मेरे इस बात के कहने का मतलब क्या है, एक बार बना करके देखते हैं उस हिस्टोरिकल इवेंट्स को तो बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। एक कोशिश करिएगा यहां पर समझने की। मैं आपको बताऊं, यहां पर जब एनसीईआरटी ने इस यूनिट को लिख रखा है तो बहुत अलग तरीके से लिख रखा है। धीरे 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 करके हम जाते हैं और लास्ट में एनसीईआरटी ने ओपन किया है कि एक्चुअल में इवेंट होता क्या है। लेकिन मैं शुरुआती दौर में ही बताना चाहता हूं कि rate of reaction को जानने के दौरान आपको एक्चुअल इवेंट के बारे में सबसे पहले पता होना चाहिए। अगर आप एक्चुअल इवेंट को पहले से ही जानते हैं तो हर एक कंडीशन को अपने मन में मेमोराइज कर पाना, उसको लॉजिकली सोच पाना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। मेरी इन सारी बातों के कहने का मतलब क्या है, एक बार हम शादी का इवेंट देखते हैं और वहां पर मॉलिक्यूल्स के बीच में होने वाले रिएक्शन से एक सिमिलरिटी देखने की कोशिश करते हैं। उस कोलिजन थियरी के बारे में हम सबसे पहले बात करेंगे जिसकी बेसिस पर कोई रिएक्शन आगे की ओर बढ़ता है और वो काफी हद तक हमारे सोसाइटी में होने वाली शादियों के जैसा ही इवेंट होता है। चलते हैं, देखते हैं, बात करते हैं स्लाइड पर। यहां पर हम समझने की कोशिश करेंगे आज Chemical Kinetics के बारे में, जो एनसीईआरटी का फोर्थ यूनिट है। इसमें हम डिस्कस करेंगे rate of reaction के बारे में और यहां पर समझने की कोशिश करेंगे यह केमिस्ट्री के दूसरे ब्रांचेस के साथ कैसे इंटरकनेक्टेड है। ये सारी चीजें पढ़ने का मकसद ये नहीं है कि हम केमिस्ट्री को बोरिंग बनाएं। यहां पर हम सभी का मकसद ये होगा केमिस्ट्री को इंटरेस्टिंग कैसे बनाया जा सके और केमिस्ट्री की नॉलेज की मदद से बिना लैब में गए किसी रिएक्शन के बारे में काफी हद तक हम अनुमान कैसे लगा सकते हैं। अगर लैब में ही हम हैं तो लैब के प्रोसेस को कैसे और ज्यादा एफिशिएंट बना सके, उन सारी चीजों के बारे में फोकस करते हुए हम यहां पर Chemical Kinetics की बात करेंगे। तो Chemical Kinetics के इस यूनिट के पढ़ने का मकसद ही यही है। लेकिन शुरुआत हम करेंगे कोलिजन थियरी से। हम कोलिजन थियरी को जब बेहतर तरीके से समझेंगे, एनसीईआरटी ने इस बात को सबसे लास्ट में दिया है, लेकिन मेरी कोशिश होगी इस चीज को ड्रॉ करने की सबसे पहले और एक सिमिलरिटी बनाने की कोशिश करेंगे हमारे सोशल इवेंट से। जब उस तरीके की सिमिलरिटी आप समझेंगे, पूरा का पूरा यूनिट ऐसा लगेगा जैसे केमिस्ट्री में वो सब कुछ होता है जो हमारे सोसाइटी के भीतर होता है। चलते हैं एक अरेंज मैरिज की स्टोरी देखते हैं जिसमें फैमिली इन्वॉल्व होगी, लोग इन्वॉल्व होंगे, लड़के और लड़की के बीच में बातचीत होगा, कई बार झगड़े होंगे, उस झगड़े को सुलझाने के लिए फैमिली वाले इन्वॉल्व होंगे। जब ये सारी चीजें आगे बढ़ेंगी तो लास्ट में शादी होगी। शादी का मतलब बॉन्ड का फॉर्मेशन। वो सारी चीजें एक बार इंटरकनेक्ट करेंगे और ड्रॉ करते हैं। यहां पर हम उन सारी चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। तो यहां पर एक मिस्टर हैं, नाम कुछ भी रख लीजिए, बड़े ही प्यारे से मिस्टर हैं और इनकी अरेंज मैरिज होने वाली है। पहले उनके बारे में कल्पना करते हैं, फिर आप समझ पाएंगे Chemical Kinetics एक्चुअल में होता क्या है। पूरे के पूरे सारे टॉपिक में आपको मॉलिक्यूलर इवेंट्स के बारे में अगर जानकारी मिल रही है तभी आप अच्छे तरीके से किसी भी यूनिट के बारे में जानकारी रख सकते हैं। पूरी केमिस्ट्री इसी बात पर आधारित है, क्या आप जानते हैं उस चीज को जो एटॉमिक लेवल पर हो रहा है, क्या आप जानते हैं उस इवेंट के बारे में जो मॉलिक्यूलर लेवल पर हो रहा है। अगर इस तरीके से कॉन्फिडेंस बना करके आगे बढ़ेंगे तो बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। ये हमारे दूल्हे राजा हैं, इनके बारे में आप समझ लें, ये थोड़ा सा आप समझ लें। दूसरी हैं हमारी दुल्हन, जिनके बारे में शादी की बात चल रही है, यहां पर हम देखने की कोशिश करेंगे, उनको भी तैयार कर लेते हैं। ये दुल्हन हैं। अब इनके बीच में आपस में बातचीत होगी और उसके बाद इन्हीं के बीच में शादी होगी। शादी का मतलब बॉन्ड, बॉन्ड का फॉर्मेशन। तो हम इनके बारे में भी बात करते हैं। यहां पर इसी को एक कोरिलेट करेंगे अपने सोसाइटी के इवेंट से, हम मॉलिक्यूलर इवेंट्स को कोरिलेट करने की कोशिश करेंगे। इनको पूरी तरीके से सजा लेते हैं, ये भी अच्छे से कपड़े पहने हुए हैं और ये लोग आपस में मिलेंगे, बात करेंगे। फैमिली भी इन्वॉल्व है। यहां पर हम फैमिली को क्यों इन्वॉल्व करना चाहते हैं, क्योंकि ये अरेंज मैरिज है। अरेंज मैरिज के इस इवेंट में जब फैमिली इन्वॉल्व होगी, फैमिली इन्वॉल्व होने का मतलब ये कि चारों ओर से सोशल प्रेशर है इनके ऊपर, सोशल प्रेशर है इस लड़के और लड़की को, यानी ये दुल्हन और दूल्हे हैं, इनको तो आप देख रहे हैं, इसके अलावा इनके पिताजी भी हैं, पिताजी हैं तो इनके पिताजी को भी देखिए, लड़की के जो बेचारे यहां पर हैं, इनके पिताजी भी हैं जिनको थोड़ा सा सूट बूट पहना देते हैं, तो ये भी इसके पूरे के पूरे इवेंट्स में इन्वॉल्व हैं, यानी कुछ फिजिकल कंडीशंस भी इन्वॉल्व हैं। इन दुल्हन की मम्मी भी इस मामले में शादी कराने के लिए इन्वॉल्व हैं, तो मम्मी जी को भी बना लेते हैं। ये मम्मी जी हैं कौन? ये मम्मी हैं फिजिकल कंडीशंस। फिजिकल कंडीशंस कितने होते हैं जो किसी रिएक्शन को फोकस करने के लिए जरूरी होते हैं, किसी रिएक्शन के इवेंट्स को आगे बढ़ाने के लिए जरूरी होते हैं, वो सारी चीजें आपको समझना होगा। ऐसे ही ये जो हमारे प्यारे से दूल्हे राजा हैं, इनके पापा भी यहां पर होंगे, पापा जी को भी बना देते हैं दूल्हे राजा के। और ये सारे के सारे हम इवेंट्स जो दर्शा रहे हैं ये एक्चुअल में फिजिकल कंडीशंस हैं जो कंट्रोल करेंगे प्रोडक्ट कितना बेहतर तरीके से बनेगा। ऐसे ही ये जो दूल्हे राजा हैं इनकी मम्मी भी हैं, इनको भी बना लेते हैं। और ये दोनों ही फैमिलीज के ये जो फिजिकल कंडीशंस हैं अब इनका नाम रख देते हैं। एक्चुअल में ये है हमारा एटम जिसके बीच में रिएक्शन होना है, ये दूसरा एटम है जिसके बीच में बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है, इनके बीच में इंटरकनेक्शन होना है। कई बार ऐसा होता है रिएक्शन कितना तेजी से आगे बढ़ेगा, उसका rate of reaction क्या होगा, कितना फास्ट ये शादी होगी, ये कई सारी चीजों से तय करते हैं। जैसे मान लीजिए हमने किसी होटल में इस दूल्हे और दुल्हन को भेजा, वो लोग आपस में बात किए, अट्रैक्ट हुए, एक दूसरे को पसंद किया, तेजी से हो जाएगा। अगर नेचुरल अफेक्शन है दूल्हे और दुल्हन के बीच में तो बहुत तेजी से वो रिएक्शन होगा, बहुत तेजी से वो एटम्स आपस में जुड़ने की कोशिश करेंगे, शादी फास्ट हो जाएगी। कई बार ये होता है कि हमारे गांव की शादियां होती जहां दूल्हे और दुल्हन इतने ओपन नहीं होते, इतने ओपन एनवायरनमेंट में नहीं होते, ट्रेडिशनल कंडीशन होती है, तो वहां पर क्या होता है, फैमिली इन्वॉल्व होती है। इस फैमिली को देखिए, फैमिली इन्वॉल्व होती है। इस फैमिली में आप कौन कौन से कंडीशंस जानते हैं जो इस रिएक्शन को फास्ट करा सकती है। वैसे ये दूल्हे दुल्हन जो होते हैं अपने आप में एक दूसरे को बहुत ज्यादा नहीं जानते हैं, तो ये जैसे मान लीजिए अगर आप कोशिश भी करेंगे, गांव के दूल्हे दुल्हन हैं तो बेचारे बहुत सीधे साधे हैं, ये आपस में उतने शर्माते हैं मिलने के लिए, तो आप क्या करेंगे, बाहरी जो कंडीशंस होती है वहां पर बहुत ज्यादा इसको कंट्रोल करती हैं। तो बाहरी कंडीशंस में आप देख रहे हैं दुल्हन के जो पापा हैं वो समझाएंगे। एक तो शहर की शादी होती है जिसमें लड़के ने तुरंत देखा, लड़की से मिला रेस्टोरेंट में, उसने तय कर दिया मुझे इससे शादी करनी है, फैमिली वाले कोई इन्वॉल्व हो या ना हो, वो रिएक्शन अपने आप होता है। यानी कोई रिएक्शन अगर फास्ट हो रहा है तो उसकी अपनी इनहेरेंट प्रॉपर्टी होती है। कई बार ये होता है कि शहर में दो लड़के लड़कियां मिले, वो रेस्टोरेंट में मिले और उनके आइडियाज नहीं मैच कर रहे हैं, यानी प्रॉपर ओरिएंटेशन उनके थॉट्स के नहीं मैच कर रहे हैं, तो इसका मतलब क्या होगा, ऐसे मामलों में भी शादियां नहीं हो पाती हैं। इस चीज को मैं अर्हेनियस थियरी के आधार पर समझाने की कोशिश कर रहा हूं। आप अगर पूरी की पूरी अर्हेनियस थियरी को या फिर कोलिजन थियरी को अगर आप शुरू से ही समझ, समझेंगे तो लास्ट में जो बात बताई जाती है एनसीईआरटी में उसको अगर आप पहले ही समझ लेंगे तो rate of reaction को कैसे कंट्रोल किया जाता है, rate of reaction को कंट्रोल करने की क्यों जरूरत पड़ती है, उसका अगर हम कंट्रोल करने के मैकेनिज्म को समझ लेते हैं तो उससे हमारी इंडस्ट्रीज को क्या फायदा हो सकता है, उन सारी चीजों के एप्लीकेशन को पहले ही राउंड में क्लियर कर लेंगे तो पूरा का पूरा टॉपिक इंटरेस्टिंग हो जाएगा। इसलिए मैंने आपको बताया, यहां ड्रॉ करके दिखाने की कोशिश किया है। इस दुल्हन के पापा, दुल्हन के पापा हैं कौन, टेम्परेचर महोदय हैं, जो इस एटम के बीच में बॉन्ड बनाने के लिए एक फिजिकल फैक्टर के रूप में काम करेंगे। तो टेम्परेचर कई बार किसी रिएक्शन को कंट्रोल करने में मदद करता है। वो कराएगा क्या, वो कराता यह है कि टेम्परेचर क्या करता है, जैसे इग्नाइट करता है। दुल्हन के पापा बार बार बोल रहे हैं अपनी बेटी से कि बेटी जाओ तुम मिलो, उसके साथ इंटरेक्ट करो, घुलो मिलो, जब आप लोग बात करोगे तो ज्यादा बेहतर तरीके से समझ पाओगे। तो ये है फिजिकल कंडीशंस। कई बार ये होता है दूल्हा और दुल्हन उतना अट्रैक्शन रखते नहीं बॉन्ड बनाने के। फिजिकल कंडीशंस जब टेम्परेचर ज्यादा होता है ना तो वो आपस में ज्यादा काइनेटिक एनर्जी के साथ एक दूसरे के करीब आते हैं, कोलाइड करते हैं, मिलते हैं, आइडियाज मैच होते हैं, शादी होती है, बॉन्ड बनता है। ये चीज मैं आपको समझाना चाहता हूं। अब आप सोच रहे होंगे ऐसा कैसे होता है, मैं इसको केमिस्ट्री के लैंग्वेज में भी समझाऊंगा। इसी तरीके से दूसरा फैक्टर मैंने बोला दुल्हन की मां है। दुल्हन की मां इनको भी देख लेते हैं, आंटी को भी देख लेते हैं। ये दुल्हन की माँ है। दुल्हन की माँ क्या करेंगी? ये एक्चुअल में है वॉल्यूम। इस तरीके से समझें, रियल फैक्टर क्या है? वॉल्यूम है। जैसे मैंने आपसे कहा टेम्परेचर ने क्या किया, टेम्परेचर ने इसको काइनेटिक एनर्जी दे दिया। मॉलिक्यूल्स जो दूर दूर थे अब वो काफी पास पास आ रहे हैं, एक दूसरे से बात करने का मौका मिल रहा है। फील करिए ना उस चीज को, एटम्स के बीच में जो शादी हो रही है उसको अपने सोसाइटी के अरेंज मैरिज से। ऐसे जो दुल्हन की माँ है ये वॉल्यूम है। वॉल्यूम को जब आप कम कर देते हैं, मतलब ये कि दोनों को पास में एक दूसरे के साथ समय गुजारने का जब मौका मिलता है तो रिएक्शन फास्ट होता है, एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्शन ज्यादा होता है। इस तरीके से मैं आपको कहना चाह रहा हूं कि वॉल्यूम का एक एक्सटर्नल फैक्टर होता है जो किसी रिएक्शन के रेट के होने के बारे में एक जानकारी दे सकता है। अगर आप वॉल्यूम जैसे कंडीशंस को कंट्रोल करेंगे तो ये बॉन्ड कितना जल्दी बनेगा, कैसे बनेगा, उसके बारे में अनुमान लगा सकते हैं। चलते हैं दूसरी ओर, हम देखते हैं दूल्हे राजा की ओर और कौन-कौन सी कंडीशन है। तो यहां पर दूल्हे राजा की ओर जो कंडीशंस हैं, दूल्हे राजा के पापा जी हैं। ये क्या, ये कौन है? ये एक्चुअल में है कैटलिस्ट। ये कौन है? कैटलिस्ट है। कैटलिस्ट आपको पता होना चाहिए कि अगर दूल्हे और दुल्हन के बीच में मिल, मुलाकात में रास्ते, रास्ते में दिक्कत हो रहा है, वो आपस में मिल नहीं पा रहे हैं, दूल्हे के पापा एक मौका तैयार कर रहे हैं कि नहीं नहीं बेटा आप दोनों लोग मिलिए, आपस में बात करिए, यानी उनके मिलने के बीच के रास्ते को आसान करते हैं, तो वो कैटलिस्ट का काम होता है। कैटलिस्ट क्या करता है? एक आसान रास्ता प्रोवाइड करता है जहां पर जाकर के रिएक्टेंट के एटम्स या मॉलिक्यूल्स आपस में जुड़ करके बॉन्ड बनाने के लिए ज्यादा फेवरेबल कंडीशन पाते हैं। कैटलिस्ट। मैं आगे चल करके इन सारी चीजों के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। मैं इसलिए इस चीज को बताना चाहता हूं कि कभी भी दो लोगों के बीच में रिएक्शन को अगर आप फास्ट करना चाहते हैं तो ये सारी कंडीशंस होती हैं। ऐसे ही एक और कंडीशन देख लेते हैं जो नीचे दिया गया है, इस पर भी बात कर लेते हैं। ये कंडीशन आप समझ लें, ये है प्रेशर का। अगर आप प्रेशर देंगे, जैसा हमारे सोसाइटी में भी होता है, लड़के और लड़की के बीच में अगर अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छे से नहीं बन पा रही है तो फैमिली वाले लोग क्या करते हैं, फैमिली के लोग प्रेशर डालते हैं कि नहीं बेटा बहुत अच्छा रिश्ता है, आप लोग बात करिए। तो कई बार ऐसा होता है कि शादी बहुत अच्छे से हो जाती है क्योंकि फैमिली इन्वॉल्व होती है। इसलिए कहा जाता है ये जो अरेंज मैरिज का तरीका वही यहां पर देख सकते हैं। प्रेशर डाला गया, प्रेशर डाला गया तो वॉल्यूम अपने आप कम हो जाएगा, देखिए ना। इसीलिए मैंने आसपास में प्रेशर और वॉल्यूम के फैक्टर को दर्शाने की कोशिश किया। तो प्रेशर हो, चाहे प्रेशर आप बढ़ा दीजिए चाहे वॉल्यूम को कम कर दीजिए, इससे क्या होगा, ये जो रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स हैं इनको आपस में मिलने के लिए जगह, जब आ, ज्यादा क्लोजली आपस में मिलने के लिए जगह मिलेगा। इस तरीके से आप कह सकते हैं अगर आपने प्रेशर जैसे फैक्टर्स को यहां पर बढ़ाया, प्रेशर बढ़ाने का मतलब समझते हैं आप, प्रेशर बढ़ाने का मतलब अब ये होगा कि ये जगह जब ये काफी करीब आने के लिए आप इनको मौका दे रहे हैं। इसलिए जब आगे चल करके हम बात करेंगे कंसंट्रेशन की बेसिस पर किसी रिएक्शन के बढ़ने के बारे में, तो वो सारी चीजें हमें समझ में आती हैं। आपने कभी सुना है law of mass action? Law of mass action इसी शादी के कराए जाने के इवेंट्स के बारे में जानकारी दे रहा था। लॉ ऑफ मास एक्शन इसी बात को फोकस करते हुए था कि अगर कंसंट्रेशन पर आप फोकस करें, कितना कंसंट्रेटेड है, कितना पास पास, कितने ज्यादा मॉलिक्यूल्स हैं, जितना ही ज्यादा होंगे वो आपस में एक दूसरे के मिलने का ज्यादा मौका पाते हैं। एटम्स के उस इवेंट को शादी से जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं उस चीज को फील करिए। यहां पर होगा क्या, जितना ही क्लोज आप इनको लाने की कोशिश करेंगे, चाहे प्रेशर को बढ़ा करके, प्रेशर बढ़ाएंगे, जब चारों ओर से प्रेशर बढ़ेगा तो क्या होगा, ये वेसल्स का जो वॉल्यूम होगा वो कम हो जाएगा। इससे होगा क्या, इनको आपस में मिलने के लिए ज्यादा बेहतर मौके मिलेंगे, तो इसीलिए प्रेशर बढ़ाया जाता है। ये एक्सटर्नल कंडीशन होती है। ऐसे ही आप दूसरी लैंग्वेज में कह सकते हैं, यहां पर वॉल्यूम को कम कर दिया जाए, वॉल्यूम को कम कर दिया जाएगा, यानी प्रेशर बढ़ाने की जैसा ही दूसरी लैंग्वेज में हम कह सकते हैं। इसी तरीके से मैंने आपको कहा टेम्परेचर बढ़ा दीजिए, टेम्परेचर बढ़ा देने से क्या होगा, अगर इसी वेसल के भीतर हो तो मॉलिक्यूल्स बार बार इधर उधर घूमेंगे, टहलेंगे, टकराएंगे। अगर मान लीजिए दुल्हन अपने ही घर में रहे, दूल्हा अपने ही घर में रहे, तो ये आपस में मिलने का मौका नहीं पाएंगे, तो एक दूसरे को समझेंगे कैसे। इसीलिए टेम्परेचर जब बढ़ाते हैं तो ये काफी काइनेटिक एनर्जी से दूल्ही दुल्हन भी बाहर निकल रही, दूल्हा भी बाहर निकल रहा है, ये आपस में मिलेंगे, रिएक्शन होगा। तो ये चीजें हैं, ठीक है। और यहीं पर देखिए आप कैटलिस्ट, कैटलिस्ट क्या होता है, ये मान लीजिए दूल्हा, दूल्हे के पापा के रूप में मैंने आपसे कहा कि ये क्या करते हैं, कुछ आसान रास्ते प्रोवाइड करते हैं जिससे इनके ये जो भविष्य में जो दूल्-, बहू और बेटे जो हैं ये आसानी से मिल सकें। इस तरीके का इवेंट हम यहां पर chemical kinetics में देखने की कोशिश करेंगे। चलते हैं कोर कॉन्सेप्ट पर, इसको समझने की कोशिश करते हैं कोलिजन थियरी के बेसिस पर। कोलिजन थियरी कैसे होता है, एटम्स कैसे एक दूसरे के पास आते हैं, उन सारी चीजों को एक बार और ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं। तो यहां पर मैंने जितनी भी बात आपके सामने रखने की कोशिश की है उसको कुछ ऐसे समझें। दो एटम्स हैं, एटम्स या मॉलिक्यूल्स के लेवल पर भी इस चीज को कल्पना कर सकते हैं। यहां पर मान लीजिए हमारा एटम है और ये दूसरा एटम है जो पास पास आने के लिए रिएक्शन में बॉन्ड बनाने के लिए आ रहा है। कितना तेजी से ये बॉन्ड बनाएंगे उसी के बारे में यहां पर हमें डिस्कस करना है। तो ये बेचारा इधर आ रहा है एक दूसरे से मिलने के लिए, ये दोनों ही एक दूसरे के करीब आ रहे हैं, लेकिन ध्यान रखना है कि इन दोनों का नेचर, जिसे हम कहते हैं ना प्रॉपर ओरिएंटेशन, मैच करना चाहिए। अगर ये प्रॉपर ओरिएंटेशन के साथ आएंगे तो ही इनके बीच में बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। तो सबसे पहली चीज तो ये है, जैसे हमने कहा ना शादी अगर हो रही है तो दोनों ही दूल्हे और दुल्हन आपस में कितना अट्रैक्टेड है उस चीज के बारे में आपको पता होना चाहिए। दूल्हा और दुल्हन का ओरिएंटेशन, थॉट प्रोसेस एक जैसा है या नहीं है, वही चीज यहां पर देखना होगा, ओरिएंटेशन एक जैसा है या नहीं है। ये इंट्रोडक्शन में इसलिए मैं आपको बता रहा हूं ताकि आप पूरे के पूरे टॉपिक को आप इंजॉय कर सकें। जैसे होता क्या है, कई बार ये होता है फैमिली को बिना इन्वॉल्व किए भी शादियां होती हैं, अगर दो लोगों के मन मिलते हैं तो शादियां होती हैं। वही चीज मैं यहां पर दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। अगर प्रॉपर ओरिएंटेशन इन एटम्स के बीच में है तो ये बॉन्ड्स बनाने की कोशिश करेंगे, ये आपस में कोशिश करेंगे बॉन्ड बनाने के लिए करीब आएंगे और इनके बीच में बॉन्ड बनेगा। पहली कंडीशन तो यह है कि इनका अपना मन मिलना चाहिए। दूसरा क्या है, दूसरा तरीका यह होता है कि इनके बीच में हम एक्सटर्नल कंडीशन अप्लाई करते हैं, एक्सटर्नल कंडीशन को छोड़ देते हैं। मान लेते हैं पहले कंडीशन में कि पहली बार डेटिंग करते हुए आए, अपने आसपास मिले। जब मिलते हैं तो होता क्या है, आपने अक्सर देखा होगा पहली नजर में बहुत कम लोगों को प्यार होता है। एटम्स की दुनिया में भी ऐसे होता है। ये होता क्या है कि एक दूसरे को पहले समझने की कोशिश करते हैं, समझने के दौरान इनके बीच में विचारों का लड़ाई होता है। यही चीज कोलिजन थियरी में बताई गई थी। कोलिजन थियरी में जब आप बात करते हैं तो वही चीज यहां पर देखेंगे, जब ये आपस में एक दूसरे के करीब आते हैं तो इनके बीच में विचारों की लड़ाई होती है। विचारों की लड़ाई होने का मतलब क्या है, इस चीज को आप देखें।
यहाँ पर ये एक दूसरे के करीब आते हैं, इनकी एनर्जी का स्टेटस बढ़ा हुआ होता है, ये एक दूसरे से लड़ते हैं, झगड़ते हैं और उस समय इनके एनर्जी का स्टेटस क्या होता है, बढ़ा हुआ होता है। इस चीज को अभी मैं ग्राफ के अकॉर्डिंग समझाने की कोशिश करूंगा, एनर्जी के ग्राफ के अकॉर्डिंग भी हम इस चीज पर बात करेंगे। तो ये एक दूसरे से जब जुड़ते हैं तो एक दूसरे के विचारों को समझने की कोशिश करते हैं, दोनों एक दूसरे पर हावी होने की कोशिश करते हैं। ये लड़के और लड़कियां, मीन्स ये जो, अ, दूल्हा और दुल्हन जो हमारे हैं, ये आपस में विचारों के जो कॉन्ट्रडिक्शन होते हैं उसके लेवल पर इनके बीच में कुछ फाइट भी चलती है, लेकिन लास्ट में इनको समझ में आता नहीं हम दोनों एक दूसरे के लिए कंपैटिबल हैं। अगर ये बात उनको फील होता है तभी शादी हो पाती है। तो एक दूसरे के करीब आते हैं, बहुत एनर्जेटिक एक कोलिजन होता है, विचारों की लड़ाई होती है, एक दूसरे को समझने का प्रयास होता है, और अगर ये बात समझ में आ गया कि हम दोनों एक दूसरे के कंपैटिबल हैं तो क्या होता है, शादी होती है। और इस प्रोसेस में आप देखेंगे यहां पर अल्टीमेटली अगर हम मान के चलते कि इनके बीच में शादी होगी, तो अगर शादी होने के चांसेस होते हैं तो क्या होगा, उस चीज को देखें। अल्टीमेटली ये दूल्हा और दुल्हन शादी के बंधन में बंधते हैं। अल्टीमेटली रिजल्ट क्या आता है, रिजल्ट आप समझ लें, यहीं पर थोड़ा मैं नीचे बना करके दिखा देता हूं। रिजल्ट ये होता है कि आपको कुछ दिनों बाद इनकी एक, एक हैप्पी फैमिली लाइफ नजर आती है, जिसमें ए और बी आपस में खुशी खुशी जिंदगी जीना शुरू कर देते हैं। इस तरीके का इवेंट होता है। मतलब ये कि अगर एनर्जी के स्टेट वाइज भी अगर मैं कहूं तो जैसे मान लीजिए कि आज ये लड़का और ये लड़की हैं, इन दोनों के एनर्जी के लेवल को ऐसे समझा जाए, केमिकल बॉन्डिंग भी यही कहता है कि किसी के बीच में अगर बॉन्डिंग होना है तो मान लीजिए दो लोग, ये दोनों लोग एक दूसरे को जानते नहीं थे, तो इनके बीच में ना नफरत था ना प्यार था, मानते हैं या नहीं? ये दोनों ही दूल्हा और दुल्हन एक दूसरे को जानते नहीं थे, पता ही नहीं था कौन है ये, तो इनको कोई कुछ भी जानकारी नहीं थी एक दूसरे के बारे में। लेकिन थोड़े दिनों बाद ये जब शादी की बात आती है तो ये कहीं मिलना जुलना शुरू करते हैं। आपको पता है ना, शुरुआती दौर में प्यार नहीं होता, थोड़ी लड़ाइयां भी होती हैं। लड़ाइयां यही होती है, कोलाइड करते हैं, कोलाइड करते हैं, एक दूसरे को समझने की कोशिश करते हैं। उस समय एनर्जी का स्टेट बढ़ा हुआ होता है, लेकिन चांसेस उसी समय बॉन्ड बनने के होते हैं। यहां पर देखिए ना, इसके एनर्जी का स्टेट क्या हुआ है, यहां पर एनर्जी का स्टेट देखिए उठा हुआ है। यहां पर अगर आप समझने की कोशिश करेंगे तो इनके एनर्जी के स्टेट देखिए उठे हुए हैं, लेकिन अगर एक दूसरे को समझ लिया इन्होंने, जान लिया कि हाँ हम एक दूसरे के लिए बने हुए हैं, तो उसके बाद इनकी एनर्जी का स्टेट बिलो जाता है। मतलब आप ये समझें, ये ओरिजिनल एनर्जी स्टेट था, ओरिजिनल एनर्जी का स्टेट यहां पर आप समझें, और उसके बाद जब इनके बीच में विचारों की लड़ाई होती है तो इनका एनर्जी का स्टेट थोड़ा सा बढ़ता है, ये हायर एनर्जी के स्टेट में जाते हैं। अभी जो मैं आपको समझा रहा हूं वो एक्चुअल में केमिस्ट्री की लैंग्वेज है, लेकिन यहां पर समाज की भाषा में इसलिए बोल रहा हूं ताकि आप समझ सकें। केमिस्ट्री में एटम्स भी वैसे ही काम करते हैं जैसे हमारे समाज में शादियां होती हैं। तो ये हायर एनर्जी स्टेट में जाकर के एक दूसरे को समझने की कोशिश करते हैं। अगर बात बन गया तो ये क्या होता है, फिर इनकी शादी पक्की हो जाती है। आप यहां पर देखें, ये लोअर एनर्जी के स्टेट में आकर के खुशी खुशी अल्टीमेटली रहना शुरू कर देते हैं। तो ये लोअर एनर्जी स्टेट में जब आ जाते हैं तो आपको पता है ना, हर सुख दुख में एक दूसरे के साथ रहते हैं। यही चीज हमारे सोसाइटी में होता है और यही चीज हमारे एटम्स के बीच में भी होता है। आप केमिस्ट्री में केमिकल बॉन्डिंग के टॉपिक में जब आप बात करेंगे तो यही घटना मैं वहां पर भी बोलूंगा, ऐसे ही बोलूंगा, जब कोई भी एटम्स आपस में एक दूसरे के पास में आते हैं तो कैसे एक दूसरे के करीब आते हैं, और वो घटना यहां पर भी आप होते हुए देख रहे हैं। आप यहीं पर समझने की कोशिश करें, ये ग्राफिकल स्टडी की बेसिस पर इस चीज को एनसीईआरटी ने सबसे लास्ट में समझाया है। मैंने भी अपनी किताब में इसको बहुत इंटरैक्टिव डायग्राम की मदद से, ग्राफिकल स्टडी की मदद से समझाने का प्रयास किया है। अगर आप हमारी किताब के माध्यम से इसे समझेंगे, बहुत ही आसानी से इसे समझ पाना आपके लिए पॉसिबल हो पाएगा। आप देखिए, यहां पर मैंने आपको कहा ये दोनों का ओरिजिनल स्टेट है, दोनों हमारे पार्टिकल्स हैं, दूल्हे और दुल्हन हैं। जब ये रिएक्शन के दौरान पार्टिसिपेट करते हैं तो इनके एनर्जी स्टेट में बदलाव आता है। ये करते क्या है, आप देखिए, इनका ये ओरिजिनल एनर्जी स्टेटस है, ये ऊपर की ओर उठते हैं और इनके विचारों का जो मैंने आपसे कहा कोलिजन होता है, उस चीज को आप देखें। इस तरीके से एनर्जी के ग्राफ के लेवल पर आप समझ सकते हैं। और जब बॉन्ड बनता है तो फिर क्या होता है, ये इवेंट्स के आफ्टर द इवेंट्स ये क्या होता है, इनका एनर्जी का लेवल कम हो जाता है। आमतौर पर ऐसा होना चाहिए। दो ऑप्शन होते हैं, वो सारी चीजें हम आगे डिस्कस करेंगे। अभी सिर्फ आप ये समझें, जब कभी भी शादी होती है तो शादी से पहले इन लोगों के बीच में कोलिजन होता है, विचारों के जो डिफरेंसेस होते हैं उन पर बात होती है। कैसे होती है वो सारी चीजें हमारे सोसाइटी के जैसा ही यहां पर घटनाएं होती हैं। ये चीज मैं आपको बताना चाह रहा था कि यहां से यहां तक फोकस करिए, उसके बाद ये वापस लौटे हैं। तो यहां पर कोलिजन की थियरी इसी बात को समझाने की कोशिश करती है। At the time of reaction, जब इनके बीच में इवेंट्स हो रहे होते, एक्चुअल इवेंट्स हो रहे होते, जो डिटरमाइनिंग इवेंट्स होते हैं, वहां पर इनके बीच में कोलिजन होना बेहद जरूरी होता है। और कोलिजन आप चाहे जैसे करा लीजिए, जैसे करा लीजिए मतलब क्या, जैसे करा लीजिए का मतलब यह है कि इनको आपस में पास आने का मौका दीजिए। जब ये पास में आएंगे तो एक दूसरे को समझेंगे, बॉन्ड्स फॉर्म होंगे। और यही चीज यहां पर दिखाने की कोशिश की गई है। कैसे पास में आप ला सकते हैं, प्रेशर बढ़ा दीजिए, मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के पास आ जाएंगे। वॉल्यूम कम कर दीजिए, मॉलिक्यूल्स एक दूसरे को पास आ जाएंगे। टेम्परेचर बढ़ा दीजिए, उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ी हुई होगी, वो आपस में कोलाइड करेंगे, कोलाइड करेंगे, एक दूसरे को समझेंगे, बॉन्ड का फॉर्मेशन हो पाएगा। ये चीज है हमारे rate of reaction को डिटरमाइन करने वाले फैक्टर्स। और इस पूरे यूनिट में जब आप बात करेंगे मॉलिक्यूलर लेवल पर, एटॉमिक लेवल पर, पार्टिकल्स के लेवल पर, तो यही बात समझ में आती है। पूरे के पूरे यूनिट में आप क्या बात करते हैं, आप बात करते हैं लॉ ऑफ मास एक्शन की। यहां पर जब हम डिस्कस करेंगे आगे चल करके लॉ ऑफ मास एक्शन पर बात होगा। पूरी की पूरी यूनिट को समझना अब आपके लिए उतना मुश्किल नहीं है। आप देखेंगे यहां जब डिटरमाइनिंग फैक्टर होते हैं तो लॉ ऑफ मास एक्शन के अकॉर्डिंग कंसंट्रेशन पर इसकी डिपेंडेंसी की हम बात करेंगे। तो लॉ ऑफ मास एक्शन किस बात के बारे में बताता है, ये बताता है पार्टिकल्स जब आपस में ज्यादा कोलाइड करेंगे, यानी ये कंसंट्रेशन पर रेट की डिपेंडेंसी की बात को कहता है। Rate is directly proportional to concentration of the reactant. और कंसंट्रेशन का मतलब आप जानते ही हैं ना, कंसंट्रेशन का मतलब कितना पास पास पार्टिकल्स हैं, पास पास हैं। वही चीज जो मैं आपको दूल्हा और दुल्हन के इवेंट्स के रूप में बता रहा था। कंसंट्रेशन का मतलब यही होता है। और कंसंट्रेशन जब ज्यादा होगा तो रेट ज्यादा होगा। कैसे रेट ज्यादा होगा? रेट इस रूप में ज्यादा होगा कि यहां पर इनको आपस में बात करने का मौका ज्यादा मिलेगा। तो इसलिए मैंने कहा कंसंट्रेशन को अगर आप बढ़ाना चाहते हैं, क्योंकि मैंने आपको कहा ना कि कंसंट्रेशन बढ़ाने के लिए आपको मेथड सोचने होंगे। कंसंट्रेशन कैसे बढ़ाया जा सकता है? कंसंट्रेशन हम बढ़ा सकते हैं प्रेशर को बढ़ा करके, कंसंट्रेशन हम बढ़ा सकते हैं वॉल्यूम को घटा करके। इसके अलावा कोई और भी फैक्टर है क्या जो इस रेट पर फर्क डालेगा? तो मैंने आपको कहा ना एक कैटलिस्ट होता है। कैटलिस्ट क्या करेगा, आगे चल करके हम डिस्कस करेंगे। इन दोनों के बीच में जो इंटरेक्शन होता है, जो मॉलिक्यूल्स के बीच में बिना कंसंट्रेशन में परिवर्तन डाले भी अगर आप दोनों के बीच में मिलने के जो चांसेस हैं उसको ज्यादा फीजिबल बना दें, ज्यादा आसान कर दें, ज्यादा अल्टरनेटिव रास्ता दे दें, तो ज्यादा आसानी से वो मिल पाएंगे। इस बात को कहने का मतलब क्या है, चलते हैं अपने दूल्हे और दुल्हन को ही लेकर के चलते हैं। यहाँ हमने जो शादी की बात किया था, हमारी जो दूल्हा और दुल्हन थे, इसमें देखा था ना कि पापा जो थे ये कैटलिस्ट का काम कर रहे थे। एक्चुअल में इन्होंने अपने बेटे से पूछा, बेटे आजकल तुम मेरी बहू से, होने वाली बहू से मिल क्यों नहीं रहे हो? तो इसने कहा पापा बहुत ज्यादा खर्चा लग रहा है। इसने कहा पापा बहुत ज्यादा खर्चा लग रहा है, इसलिए हर बार मैं फाइव स्टार होटल में उसके साथ नहीं मिल सकता हूं। तो दूल्हे के पापा कहते हैं कोई बात नहीं पुत्र, टेंशन नहीं लीजिए, आप इस रेस्टोरेंट में मिलिए, यहाँ पर पैकेज कम है, यहाँ पर सस्ते में काम हो जाता है, आप लोग आसानी से एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड कर सकते हैं। तो दूल्हे के पापा ने क्या किया, एक अल्टरनेटिव रास्ता बताया। कैटलिस्ट भी यही करता है। कैटलिस्ट क्या करता है, रिएक्टेंट्स के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके बीच में कुछ अल्टरनेटिव पाथ प्रोवाइड करता है, जिसके द्वारा जहां पहले बहुत खर्चीला प्रोसेस था, खर्चीला प्रोसेस क्या, जब हम आगे बात करेंगे तो इसको समझाने की कोशिश करेंगे। एटम्स के लेवल पर जब ये आपस में एक दूसरे से मिलने की कोशिश करते हैं तो कई सारे ऐसे रास्ते होते हैं जो बेहद खर्चीले होते हैं। कैटलिस्ट उसका अल्टरनेटिव पाथ प्रोवाइड करता है जो सस्ता होता है, आसान होता है, जिसके कारण रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के करीब आसानी से पहुंच पाते हैं। तो ये अल्टरनेटिव पाथ कैटलिस्ट के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। यही बात जब हम लॉ ऑफ मास एक्शन पर जाएंगे तो उस समय बात करेंगे। तो कितने सारे फैक्टर्स के बारे में बात हुआ, हमने बात किया था यहाँ पर प्रेशर के बारे में, यहाँ पर बात किया वॉल्यूम को चेंज करने के बारे में, यहाँ हमने बात किया कैटलिस्ट के फैक्टर के बारे में। इसी तरीके से अर्हेनियस ने जब अपना इक्वेशन दिया तो उसने एक और फैक्टर की डिपेंडेंसी के बारे में बताया, क्या, टेम्परेचर के बारे में। टेम्परेचर करेगा क्या, उसी कंसंट्रेशन पर इनके बीच में कोलिजन के चांसेस बढ़ा देगा, जिसके कारण रिएक्शन रेट जो होगा वो फास्ट हो जाएगा। इस तरीके से हम समझ पाते हैं कोई रिएक्शन कितना तेजी से हो पाएगा। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट था जो पूरे के पूरे यूनिट को यहां तक समझाने में हमारी मदद करता है। रेट कैसे निकाला जाता है, रेट कैसे हम पता करते हैं, रेट पता करने का फायदा क्या होगा, ये सारी चीजें हम अगले लेक्चर में आपके साथ डिस्कस करेंगे। रेट अगर पता चल जाता है तो उससे क्या-क्या चीजें फायदेमंद होंगी। शादी का जो अगला इवेंट है उसके बारे में हम अगले लेक्चर में आपसे बात करेंगे, लेकिन वहां पर कई सारी चीजें और भी डिस्कस होंगी। जैसे मैंने आपसे कहा रेट के बारे में हम वहां पर डिस्कस कर लेंगे, वहीं पर हम डिस्कस करेंगे अलग-अलग रिएक्शंस के रेट की एनालिसिस कैसे किया जा सकेगा। वहां पर हम बात करेंगे एवरेज रेट की, इंस्टेंटेनियस रेट की, और जब हम स्टार्टिंग में लैब के डेटा की मदद से कैलकुलेशन करेंगे, मतलब ये कि जैसा हमारे पास डेटा होगा वैसे ही हम बात करेंगे। बाद में हम समझने की कोशिश करेंगे इसको मॉलिक्यूलर लेवल पर, जब हम लॉ ऑफ मास एक्शन की बात करेंगे। उसके बाद हम किसी भी रिएक्शन को समझने की कोशिश करेंगे कि वो रिएक्शन किन बातों पर डिपेंड करता है, रेट लॉ क्या है, कैसे उस रिएक्शन को हम कंट्रोल कर सकते हैं, उसके रेट को हम कंट्रोल कर सकते हैं, उन सारी चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। और आप किसी के रेट को कंट्रोल कर लें बहुत बड़ी बात है। कई बार ऐसा होता है रिएक्शन बहुत फास्ट होता है, उसको ट्यून करना, उसको कंट्रोल करना बहुत जरूरी होता है। तो इसलिए हमें इस यूनिट के बारे में पता करना है, क्योंकि केमिस्ट्री में अगर आप कोई इंडस्ट्री में वर्क कर रहे हैं तो केमिस्ट्री की इस नॉलेज की मदद से अगर आपने उस रिएक्शन के रेट को कंट्रोल करना सीख लिया, बहुत बड़ा काम हो सकता है। आप समझ सकते हैं ना, अगर मान लीजिए कोई केमिकल इवेंट हो रहा है, उसको फास्ट करना है तो कैसे करेंगे? जब आप उसके बारे में जानेंगे तभी तो। लेकिन जानेंगे कब? जब आप एटॉमिक लेवल पर, मॉलिक्यूलर लेवल पर अपने उस समझ को बना लेंगे तभी तो ऐसा कर पाएंगे। इसलिए chemical kinetics का ये नॉलेज आपकी मदद करेगा। जैसे जैसे यूनिट में चलेंगे, स्टार्टिंग में बहुत रफ होगा, सिर्फ और सिर्फ आपको न्यूमेरिकल दिया जाएगा, न्यूमेरिकल के अलावा बहुत ज्यादा कुछ होगा नहीं सोचने का। लेकिन मैं आपको बताऊंगा वो एक रफ आइडिया कैसे आपको मदद करेगा, एटम्स के लेवल पर ले जाएगा, लॉ ऑफ मास एक्शन पर ले जाएगा, उसके बाद रेट लॉ बनाने पर मदद करेगा, रेट लॉ को कैसे आप समझेंगे और उससे कैसे कैसे आप कंक्लूजन बनाने की कोशिश करेंगे, उस लेवल पर बात होगी। कैटलिस्ट का क्या इफेक्ट होता है, प्रेशर का क्या इफेक्ट होगा, वॉल्यूम का क्या इफेक्ट होगा, कंसंट्रेशन के साथ ये कैसे इंटरकनेक्टेड होंगे, उन सारी चीजों पर बात होगी। धीरे धीरे करके जब लास्ट में चलेंगे तो फिर वो जो एनसीईआरटी ने ओपन करने की कोशिश की है, किस तरीके से मॉलिक्यूल कोलाइड करते हैं, वहां पर कौन कौन सी चीजें प्रभावित करती हैं। लेकिन एनसीईआरटी का ये ओरिएंटेशन कि लास्ट में सारी बात बताई जाए, ये ठीक नहीं है। आप शुरू से ही आपके मन में अगर मैंने मॉलिक्यूल्स के उस डायमेंशंस को डाल दिया, आपको सोचने के लिए मजबूर कर दिया एटम्स कैसे बात कर रहे होंगे, कैसे जुड़ रहे होंगे, तो बहुत आसान हो जाएगा। और इसी मकसद से मैंने यहां पर आपको इस इंट्रोडक्शन में एक शादी के इवेंट से इस चीज को समझाने की कोशिश किया। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसी के आगे बढ़ेंगे। ये लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है समझने का, ताकि आप हर जगह मॉलिक्यूल्स के लेवल पर इमेजिन कर सकें। न्यूमेरिकल तो अपने आप बन जाएंगे अगर आपका उस सब्जेक्ट से कनेक्शन बन गया तो।